हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी। चलिए इस वीडियो में हम समझेंगे Class 8 की Worksheet No 22, जो कि 30 September 2021 की worksheet है और आज का सब्जेक्ट है बच्चों Science. और इस worksheet में हम पढ़ेंगे मेटल्स एंड Non-metals के बारे में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस worksheet को। Now we will discuss about the Uses of Metals and Non-metals, यानी मेटल्स एंड Non-metals के क्या यूज़ हैं हमारी लाइफ में, इस worksheet के थ्रू हम उसे समझेंगे। सबसे पहले है Uses of Metals. Metals are shiny and lustrous, therefore used in making jewellery और ornaments, example silver and gold. क्योंकि जितने भी मेटल्स हैं वो सारे शाइनी होते हैं, चमकते हैं, लस्ट्रस होते हैं, मतलब उनमें एक अच्छी खासी शाइन होती है, चमकदार होते हैं। इस वजह से मेटल्स को यूज़ किया जाता है ऑर्नामेंट्स बनाने के लिए, ठीक है। और इसके लिए स्पेशली हम, अ, सिल्वर एंड गोल्ड का यूज़ करते हैं। नेक्स्ट है metals are used in making machinery, automobile, aeroplanes and trains etcetera. तो मेटल से ही बनाए जाते हैं अलग-अलग मशीन्स, ऑटोमोबाइल्स हैं, एरोप्लेन्स हैं या ट्रेन्स हैं, तो ये सारी चीज़ें इसके अलग-अलग पार्ट्स हैं वो मेटल्स से ही बने होते हैं। नेक्स्ट है aluminium and iron sheets are used in making roofs of houses. तो आपने देखा होगा कि कुछ घरों पे टीन लगी होती है, तो वो या तो एल्यूमिनियम की बनी हुई होती है या फिर वो आयरन शीट्स होती हैं, तो इनके लिए भी मेटल ही यूज़ हो रहे हैं। जैसे देखो यहाँ पे एग्जाम्पल भी दिखा रखा है एक, अ, पिक्चर के थ्रू। नेक्स्ट है metals are good conductor of electricity, therefore they are used to make wiring of electric appliances, example copper and aluminium. तो जितने भी मेटल्स होते हैं उनके थ्रू इलेक्ट्रिसिटी पास हो सकती है और यही रीज़न है कि अलग-अलग अप्लायंसेस की वायरिंग बन के लिए, यानी वायर्स बनाने के लिए हम यूज़ करते हैं सिर्फ और सिर्फ मेटल्स। इसके एग्जाम्पल्स हैं जैसे कॉपर की वायर्स हो सकती हैं, एल्यूमिनियम की वायर्स हो सकती हैं। नेक्स्ट है metals are also good conductor of heat, क्योंकि मेटल्स हीट के भी अच्छे कंडक्टर होते हैं, so they are used for for making utensils for cooking purposes, example iron and aluminium. अब क्योंकि मेटल्स के थ्रू हीट भी पास हो सकती है, इसीलिए जो हमारे कुकिंग अप्लायंसेज हैं, यूटेंसिल्स हैं, वेसल्स हैं, वो सब बनाए जाते हैं मेटल से। नेक्स्ट है mercury is used in thermometer, और थर्मोमीटर में जिस मेटल का यूज़ किया जाता है वो है मर्करी, ठीक है। चलो नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है Uses of Non-metals, यानी नॉन मेटल का कहाँ कहाँ यूज़ किया जाता है।
फर्स्ट है carbon is a non metal which is present in all living things and products. It is used in pencils, coal, batteries etcetera. तो कार्बन एक नॉन मेटल है, पर ये सभी लिविंग ऑर्गेनिजम्स में प्रेजेंट होता है। जैसे हम कार्बोहाइड्रेट वगैरह कंज्यूम करते हैं तो कार्बन उसका मेन कंपाउंड होता है। और जैसे पेंसिल है, उसके बीच का जो ब्लैक वाला पोर्शन है, कोल है, बैटरीज है, इन सब में कार्बन यूज़ की जाती है। नेक्स्ट है फॉस्फोरस। सेफ्टी मैचेस में यूज़ किए जाते हैं, जहाँ पे हम मैच स्टिक को रगड़ते हैं और उससे फायर जनरेट होती है। ये वाला जो पोर्शन है, यहाँ पे फॉस्फोरस लगा हुआ होता है। जर्मिसाइड्स एंड एक्सप्लोजिव्स में भी क्रैकर क्रैकर्स हैं, एक्सप्लोजिव्स हैं, इन सब में यूज़ होता है फॉस्फोरस। यानी बर्निंग प्रोसेस जहाँ पे होगा, एक्सप्लोजन जहाँ पे होगा, वहाँ पे फॉस्फोरस ज़रूर यूज़ किया जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है sulphur, preparation of medicine, gun powder and acid. तो अगर एसिड बनाना है या गन पाउडर बनाना है या मेडिसिन को प्रिपेयर करना है, उन सब में सल्फर का यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट है nitrogen, making of fertilizers and pesticides. तो पेस्टिसाइड एंड फर्टिलाइज़र बनाने के लिए भी नाइट्रोजन का यूज़ किया जाता है। आपने पढ़ा भी होगा आपकी Science की बुक में कि नाइट्रोजन, पोटेशियम एंड नाइट्रोजन है, पोटेशियम है और एक और होता है जो मुझे याद नहीं आ रहा, फॉस्फोरस आई गेस। तो इन तीनों को यूज़ किया जाता है फर्टिलाइजर्स प्रिपेयर करने में। तो इसमें एक जो एलिमेंट है वो नाइट्रोजन भी है, ठीक है। नेक्स्ट है iodine. Iodine used for making for medicinal purposes as antiseptic and antibiotic. तो एंटीसेप्टिक जनरली जहाँ पे घाव हो जाता है, वाउंड्स वगैरह होते हैं, वहाँ पे जो दवाइयाँ लगाई जाती हैं उनमें यूज़ किया जाता है आयोडीन। नेक्स्ट है ऑक्सीजन। तो ऑक्सीजन हम सब जानते हैं कि रेस्पिरेशन, सांस लेने में ज़रूरी है, बर्निंग के लिए भी ज़रूरी है। किसी भी फ्यूल को बर्न करना है, किसी चीज़ को जलाना है तो ऑक्सीजन के बिना कुछ भी नहीं जलता है। नेक्स्ट है क्लोरीन, वाटर प्यूरिफिकेशन प्रोसेस। तो वाटर प्यूरिफिकेशन के प्रोसेस में जो एलिमेंट यूज़ होता है वो है क्लोरीन, यानी वाटर को प्योरीफाई करने में क्लोरीन का यूज़ किया जाता है। इसके बाद कुछ क्वेश्चंस हैं जिनके हमें आंसर लिखने हैं। Question number one, name any four metals and non metals, also write their uses. तो हमें मेटल्स एंड Non-metals के नाम लिखने हैं और उनके यूज़ भी लिखने हैं। तो देखो नॉन मेटल तो यहाँ पे इतने सारे मेंशन हैं, आप इनमें से कोई भी फोर लिखेंगे और उनके सामने यूज़ भी दे रखे हैं तो आप लिख लेंगे, ठीक है। और अगर हम मेटल्स की बात करें तो चलो मेटल यहाँ पे स्पेसिफिकली बताया नहीं हुआ है तो इसका आंसर मैं आपको लिख के फिर बताती हूँ। तो देखिए फर्स्ट क्वेश्चन के आंसर में आप लिखेंगे जो मेटल्स के यूजेस हैं वो ये हैं, aluminium in making utensils, gold in ornaments, mercury in thermometer and copper in making wires. तो ये हो गए Uses Metals के। और Non-metals के आप यूजेस वर्कशीट से लिख लेंगे क्योंकि डायरेक्टली वर्कशीट में गिवन है।
देखो जैसे ये है नाइट्रोजन, आयोडीन, ऑक्सीजन, क्लोरीन, इनके छोटे छोटे से यूजेस यहाँ पे दिए हुए हैं तो आप इन्हें लिख सकते हैं। Now question number 2, why food cooking vessels are made up of metals, यानी खाना बनाने के लिए जो बर्तन यूज़ होते हैं वो मेटल से क्यों बने हुए होते हैं। एंड थर्ड है why burning of crackers are harmful, crackers यानी पटाखे जलाना क्यों हार्मफुल होता है। तो चलिए इन दोनों के आंसर देखते हैं हम। तो देखिए क्वेश्चन नंबर 2 के आंसर में आप लिखेंगे metals are good conductors of heat, hence metals are used for making food cooking vessels. ठीक है। एंड क्वेश्चन नंबर 3 का आंसर है आप ये लिखेंगे कि burning of crackers result in pollution and thus are harmful, यानी पटाखे जलाने से पॉल्यूशन होता है और इसलिए ये हम सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा हार्मफुल है। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 4 है what is the use of thermometer, thermometer का क्या यूज़ होता है ये लिखना है। एंड फिफ्थ क्वेश्चन में हमसे पूछा है which non metal is used in the preparation of a medicine used for healing of wounds, यानी अगर हमें कहीं घाव हो गया है और वहाँ पे हमें कोई, अ, मेडिसिन लगानी है तो वो मेडिसिन किस मेटल, किस नॉन मेटल से बनी होगी ये हमें बताना है। तो चलिए इन दोनों का आंसर देखते हैं। तो देखिए फोर्थ क्वेश्चन का आंसर होगा thermometer is used for measuring temperature, thermometer का यूज़ किया जाता है टेम्परेचर को मेजर करने में। एंड फिफ्थ क्वेश्चन का आंसर है आयोडीन, यानी वो मेडिसिन जो कि घाव को भरने के लिए यूज़ की जाती है वो है आयोडीन। ठीक है, अ, उसमें यूज़ किया जाता है आयोडीन और आयोडीन एक नॉन मेटल है, ये आपको याद रखना है। ठीक है बच्चों, तो ये थी आज की हमारी Science की worksheet. आई होप आपको ये अच्छे से समझ में आ चुकी होगी। एंड अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you.